Hi friends, मैं Naveen Kumar, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट की ट्रेनिंग देता हूं, इसी की कड़ी में ये एक मेरा नया वीडियो है। ये अभी एक मेरे व्यूअर का जो है एक क्वेश्चन था, मैं उनके सवाल का जवाब देना चाहता हूं। उनका सवाल काफ़ी अच्छा था और इसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं विस्तार से। ये एक कॉमन सा एक हमारे मन में जो विचार रहता है वो काफ़ी हद तक ठीक भी है। तो ये उनका सवाल बहुत वैलिड था, तो इसलिए मुझे लगा कि मेरे को इसके ऊपर एक वीडियो बनानी चाहिए। और मैंने उन्हें वीडियो में बोला भी था कि कमेंट में उनको बोला था कि मैं इसके ऊपर जल्दी वीडियो बनाऊंगा, तो ये मैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ। अभी मेरा रिसेंटली एक पिछला वीडियो अपलोड हुआ था, उसमें मैंने ये बताया था कि ISO certificate वगैरह किसको लेने हैं, मैन्युफैक्चरर को लेने हैं, मर्चेंट को नहीं लेने। तो इसी के सवाल में उन्होंने मेरे से जो है एक सवाल पूछा था इसी के विषय में कि सर मेरा तो जो है मर्चेंट मैन्युफैक्चरर जो है, मैं वो merchant exporter हूँ मैं, और जो है जो मेरा मैन्युफैक्चरर है उसका लाइसेंस लगेगा मेरे को, और अगर मेरे को उसकी डिमांड है तो मुझे उसकी डिटेल देनी पड़ेगी, तो उसमें उस मैन्युफैक्चरर की डिटेल भी बायर तक पहुंच जाएगी। तो अभी इस कंडीशन में दोस्तों हमारे मन में दो सवाल उठते हैं। पहला ये कि हमारा मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्ट जहां हम कर रहे हैं उससे डायरेक्ट डील ना कर ले, और दूसरा ये कि हमारा जो बायर है वो हमारे मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट डील ना कर ले। दोनों ही वैलिड क्वेश्चन है, बहुत अच्छी बात है। तो इसका जवाब दोस्तों पहले हम अपनी कंट्री से शुरू करते हैं। पहली बात तो यह है कि सबसे ज्यादा तो डर हमें यहाँ से है कि ये डायरेक्ट बात ना कर ले। तो अगर दोस्तों मैं मैन्युफैक्चरिंग में हूँ और मैं एक्सपोर्ट भी कर रहा हूँ, तो मेरे लिए ये पता लगाना चुटकियों की बात है कि अगर मेरा जो मर्चेंट है उसने माल भेजा तो कहाँ भेजा। एक मिनट में एक्सपोर्ट में जो डाटा निकल जाता है उससे पता चल जाता है। तो ये तो रही एक बात। दूसरी बात ये कि आप जिससे माल ले रहे हैं वो एक्सपोर्ट करता है या नहीं करता। अगर करता है तो उसको पता चल जाएगा, और अगर नहीं करता तो उसको नहीं पता चलेगा, बाद में पता चल सकता है। तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन है दोस्तों, सबसे पहले हम उससे एक बॉन्ड भरवा लेंगे कि अब हमें पार्टी का नाम नहीं देना, हमें उसमें इस तरीके से लिखवाना है कि हमारी जो ये डील है या ये बिल नंबर, जो इनवॉइस नंबर की जो हमारी डील है, आप इस पार्टी से कभी बात नहीं करेंगे या डील नहीं करेंगे। और जिसका माल बिक रहा होता है अमूमन वो इतनी ज्यादा टेंशन लेता नहीं है, मैन्युफैक्चरर इतनी ज्यादा टेंशन लेता नहीं है, वो सिंपल आपकी डील पे एग्री कर जाएंगे। अब दोस्तों एक सवाल हमारे मन में ये उठता है कि क्यों ना हम ये बता दें कि हम ही मैन्युफैक्चरर हैं। तो मैं हमेशा से अपनी वीडियो में कहता हूं कि हमको झूठ कभी नहीं बोलना, झूठ बोलते के साथ ही हम पकड़े जाएंगे, क्योंकि जो आपका आईसी कोड होता है उसमें मेंशन होता है कि आप manufacturer exporter हैं या merchant exporter हैं। और दोस्तों चाइना के बारे में आपने सुना होगा, चाइना सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है, तो वहां पर लगभग 70 to 80% merchant exporter है। आप इस रेशो से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वाला ज्यादा टेंशन में पड़ता नहीं है। हाँ, merchant exporter, अब मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, मुझसे कोई आके कहे कि भैया मेरे को आपका माल एक्सपोर्ट करना है, तो मेरे को क्या दिक्कत है, मेरे तो माल सीधे सीधे बिक रहा है, मुझे तो पैसे दे रहा है वो, तो मैं इतने ज्यादा लफड़े में पड़ूंगा नहीं। ये हालांकि हमारे दिमाग में एक कंफ्यूजन रहती है, तो उसके लिए मैंने आपको ये बात बता दिया। दूसरा पॉइंट ये है कि अब हमारा बायर डायरेक्ट डील ना कर ले, तो हम उसको परफॉर्मा इनवॉइस में ये चीज मेंशन करके देंगे। और जैसा कि उनको पता होता है, हमको झूठ भी नहीं बोलना है, उनको पता रहता है कि ये merchant exporter है, तो ऐसा कोई डील करता भी नहीं है, ये थोड़ा सा दिमाग की बात होती है। तो हम उसको बोल देंगे कि भैया कि क्या नाम है, आप उससे डील नहीं करेंगे या आप भविष्य में इस तरीके की कुछ मेंशन कर देंगे। तो ये दो बातें हमको अपने दिमाग में रखनी है। बेसिकली झूठ नहीं बोलना, यहाँ की पार्टी से हमको जो है मैन्युफैक्चरर उससे बॉन्ड भरवा लेना है, और जो हमारा बायर है उससे हमको परफॉर्मा इनवॉइस में ये चीज मेंशन कर देनी है, क्योंकि उसको पता है कि ये merchant exporter है। अब मैं इस बात के ऊपर एक छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूं कि मर्चेंट एक्सपोर्टिंग का क्या फायदा है, मतलब कि वो merchant exporter से क्यों लेंगे। मैं अपना ही एक एग्जांपल देता हूं कि मेरा एक रॉ मटेरियल था, वो मेरे को मैं डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से ना लेके मैं merchant exporter से लेता था। वो मेरे को एक हमारी कुछ आइटम आती है वो एमएम के हिसाब से आती है, डायरेक्ट मेरे को फैक्ट्री वाले से डील करके 25 पैसे एमएम की प्रॉफिट आती थी। पर अब क्योंकि जो मेरा ट्रेडर था, अब मान लीजिए मैं महीने में 2 गाड़ी माल उठाता हूं और वो 30 गाड़ी माल उठाता, तो सबसे पहले तो वो माल मेरे को जल्दी दिलवाएगा। मैन्युफैक्चरर जो है वो उसको माल पहले देगा, मुझको बाद में देगा। एक चीज तो ये, दूसरी चीज ये उसको भी पता होता है कि ये जो है दूसरा पार्टी उसके थ्रू है या ये कम माल लेता है, तो वो 25 पैसे की औसत माल में कुछ ना कुछ ऐसा तिकड़म लगा के वो अपनी पूर्ति कर लेता है। तो ऐसा दिमाग से निकाल दे कि मर्चेंट है एक्सपोर्टिंग जो है नहीं कर सकता, मैन्युफैक्चरर को जो ही एक्सपोर्ट कर सकता है, ये चीज अपने दिमाग से निकाल दे। 70 to 80% merchant he exporting करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग वाले बहुत कम है इस लाइन में, क्योंकि उनका तो माल वैसे ही बिक जाता है। तो दोस्तों अगर मेरी ये वीडियो समझ में आई हो, अच्छी लगी हो, और जिनका ये सवाल था अगर उनको ये चीज समझ में ना आई हो तो वो मेरे को फिर से कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं फिर से इसके ऊपर और टिप्स बताऊंगा और वीडियो बनाऊंगा। अगली वीडियो के लिए मेरे को।